Press the bell icon on the YouTube app and never miss an.
बात तो यह आज करनी है कि India जी ट्वेंटी की कुछ मीटिंग्स कर रहा है इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में आ, कोई 22 से 24 मई के दरमियान। और सुनने में आ रहा है कि ये कोई यूथ फोरम के हवाले से और टूरिज्म वर्किंग ग्रुप हैं। और पाकिस्तान ने इस पे अपना जो है वो प्रोटेस्ट किया है कि India ये क्यों कर रहा है और जी ट्वेंटी पे ये क्यों डिस्कशन हो रही है। तार साहब, क्या ये पाकिस्तान का डबल स्टैंडर्ड नहीं है कि जब यूएई और बाकी मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है तब तो बोलते नहीं है, जी ट्वेंटी की समिट पे ये बोल रहे हैं एक बात। और दूसरा, क्या पाकिस्तान ने जी ट्वेंटी के मुल्कों को फर्दन फर्दन ये कहा है कि आप वहां पे ना जाएं या वहां पे रोकें, सऊदी अरब को ही रोक ले, वहां वो जी ट्वेंटी का मेंबर है, टर्की को रोक ले, पता चले कि भाई हमारी डिप्लोमेसी कितनी काम कर रही है। आप कैसे देख रहे हैं, एक तरफ पाकिस्तान में जो जुडिशरी है वो बैठ गई है, आठ जजों ने सुना है, कल वो कह रहे हैं कि हमने जो पार्लियामेंट ने लॉ बनाया उसको रिव्यू करना है, इधर फॉरेन पॉलिसी पे ब्लंडर हो रहे हैं, मुस्लिम वर्ल्ड हमारी बात नहीं सुन रही, तो ये डायरेक्शन फाइनेंशियली जो है वो आपको पता है इसहाक डार अमेरिका नहीं आ सके। So how do you see this developing regional and ये जो डोमेस्टिक अनसर्टेनिटी जो आप देख रहे हैं सर?
देखिए, मैं चीमा साहब जो कश्मीर में इस वक्त जो चीजें चल रही हैं, मैं उसके एक पूरा वो इसका बैकग्राउंड भी बताना चाहूंगा कि एक तो ये पहले ही अनाउंस था कि उन्होंने ये कश्मीर के अंदर करना है, और बल्कि जो जी ट्वेंटी के सारे थे उनको उन्होंने सारा स्प्रेड किया था Bharat के अंदर, मुख्तलिफ रीजन्स के अंदर उनकी मीटिंग करनी थी। ये कोई नई बात, कोई सरप्राइज नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से मैं ये बताना चाहूंगा कि पाकिस्तान हर चीज के ऊपर जो है वो अपनी ग्रिप लूज करता नजर आ रहा है। इमरान खान दौर से पाकिस्तान आइसोलेशन में है, और उसके बाद जो इस वक्त दुनिया में नए ब्लॉक बन रहे हैं रशिया और चाइना के, उसमें दोबारा Pakistan is nowhere somewhere. बल्कि जो मैं समझता हूं नए ब्लॉक बन रहे हैं ईरान के साथ रिलेशनशिप चाइना के ठीक होने से Pakistan is going to lose their leverage with China at the same time. अब उसमें ना सिर्फ इनका डबल स्टैंडर्ड कश्मीर पे यूएई, कश्मीर के अंदर यूएई के हवाले से है, बल्कि आप डबल स्टैंडर्ड देखें चाइना के अंदर वीगर्स मुसलमानों के लिए पाकिस्तान आवाज बिल्कुल नहीं उठाता, दूसरी चीजों के ऊपर आवाज उठाता है। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो जो पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और जो जो फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे हैं, इनकी बेसिस पे आप क्या समझते हैं लोग इनकी बात सुनेंगे? क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त हर मुसलमान कंट्री से हर दूसरे मुल्क के सामने हाथ फैला के बैठा है, और जो मांगने वाला आपके दरवाजे पे आए रोजाना सुबह शाम जो मांगने, उसकी किसी उसके कहने पे आप कितनी तवज्जो देंगे? और वही हालात हैं पाकिस्तान के, फॉरेन पॉलिसी ना होने के बराबर है। जो मरासला खान साहब ने जो लहराया था, उसने मेरा ख्याल है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के, आ, के उसको कहते हैं last nail in the coffin.
लेकिन ये कि मैं जो जो मुझे मैं दूसरी दो बातें बताना चाहूंगा जो इस वक्त बड़ी काबिल फिक्र है, मैं समझता हूँ हर पाकिस्तानी या पाकिस्तानी गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। जितनी यूएई वहां पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, जो Bharat kashmir के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर प्लान कर रहा है, जो नए मंसूबे बना रहा है, आप अपने कश्मीरियों को क्या जवाब देंगे? वहां पे यूएई बहुत बड़ी माल बना रहा है, वहां पे हॉस्पिटल बनाए जा रहे हैं, मेडिकल कॉलेजेस बनाए जा रहे हैं। अभी रिसेंटली Bharat ने वहां एक बहुत बड़ा ब्रिज बनाया रेलवे का, वो एक सड़कों का जाल बिछाने के बिछा रहे हैं वहां पे। आप अपने कश्मीरियों को क्या जवाब देंगे? अपने आप उनको क्या बताएंगे जब दूसरी तरफ दूसरी तरफ दूध की नहरें होंगी और यहां आप दहशतगर्दी का, का रोना रोएंगे। आपके तीस पैंतीस परसेंट इन्फ्लेशन रेट चल रहा है और रिसेंट इंस्टेबिलिटी जो है आपने वहां पे जो आजाद kashmir के अंदर जो नए क्राइसिस हैं वहां पे वजीर आजम के खिलाफ जो कुछ।